वीडियो में कल का एक्टिविटी के आगे बात करते हैं तो बच्चों हम दोग देख लिए कि जो आपका कल जो आम दोग एक्टिविटी डिसकस किये थे ठीक है तो बच्चों इसमें क्या था कि आप देखो भी कि गुलकोज और अल्कोहल का केस में बॉल्ब जो है जल नहीं जा था बॉल्ब गुलो नहीं कर रहा था यानि दोनों से करेंट पास नहीं कर रहा था और बॉल्ब आपका गुलो कर रहा था हम लों का यह हाईड्रोकुलोरिक एसिड का केस में और सल्फूरिक एसिड का केस में तो बच्चों यहां क्या देखे हैं हम लोग इस एक्टिव तो बच्चों इसका region हम लोग आगे देखेंगे तो बच्चों आप देखोगे कि जो activity हम लोग 2.3 में discuss कियें तो उसमें जो था आफका good conductor का काम कर रहा था सिर्फ दोनों acid ठीक है गुलकोज और alcohol में current pass आफका नहीं कर रहा था तो यह insulator का काम कर रहा था दो ठीक है तो बच्चों इसमें insulator का काम किया मतलब in these two यह दोनों क्या था they are not released as plus iron ठीक है यह aqueous form में release नहीं कर पार रहा था इंडोग iron ठीक है तो यह क्या हो गया iron release नहीं किया and due to this बच्चों क्या था कि नहीं release करने के कारण bulb बुलो नहीं कर रहा था H plus or Cl minus in all acid children that is the common thing that is all acid release H plus iron ठीक है इन aqueous form तो whenever you write H plus iron release by acid you remember children we write it like this आप इस टाइप से ही लिख हो गया जिसे लिख रहा है ठीक है दूसरा तरस आपको नहीं लिखना है तो acid में सबसे common चीड आपको बच्चों जो मिला वो मिला कि acid release H plus है if we do this activity children with the base इसी activity को repeat हम लोग base के साथ करेंगे जैसे sodium hydroxide calcium hydroxide and other bases children we find it कि they are good conductors ये भी क्या होता है जो base है good conductor होता है तो reason it behind चीड है in base release OH minus ion तो जितना भी base होता है बच्चों base जो होता है water soluble alkalis they are release OH minus ion which are responsible to carry the current and in acid carry H plus sign acid में ये H plus sign current को carry करता है that's why they are good conductor of electricity तो बच्चों वीडियो कैसा लगा comments जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ share जरूर करें और like subscribe जरूर कर लेजेगा thank you children for watching this video